हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Financial With Gopi Krishna में आपका पुनः स्वागत है, जिसमें होती है mutual funds एवं अदर्स फाइनेंशियल सेक्टर्स की बात आपके साथ हिंदी में। Mutual funds के द्वारा यह किसी व्यक्ति के कितने प्रकार के लक्ष्य हो सकते हैं, SIP से कितने प्रकार के लक्ष्य पूरे किए जा सकते हैं या कितने प्रकार के लक्ष्य हो सकते हैं, उसके ऑप्शंस क्या हैं, इसके विषय में आज चर्चा की जाएगी। देखिए, पहली चीज़ तो देखना यह होता है कि किसके क्या गोल हैं। हर एक व्यक्ति का कोई ना कोई अपना गोल होता है, उसी के अकॉर्डिंग उसके इन्वेस्टमेंट चलते रहते हैं। ये नहीं कि वो जो है इन्वेस्टमेंट कर रहा हो कि हम चैरिटी करेंगे। चैरिटी आज के समय में कोई भी नहीं करता है। हाँ, करोड़ों में एक दो लोग आपको मिल जाएंगे, वो लोग बधाई के पात्र हैं और जितने ज़्यादा लोगों को संभव हो सके उनसे जो है उनका पालन करें, अनुसरण करें और जो है चैरिटी का काम करते रहें। तो कितने प्रकार के लक्ष्य हो सकते हैं? जैसे अगर किसी व्यक्ति का, किसी आप विद्वान से मिलिएगा जा करके जो धार्मिक कर्मकांडों में विश्वास रखते हो, चाहे जिस धर्म के अनुयायी हों, तो वो शुरुआत किसी व्यक्ति की जो है शुरुआत से, यानी जब बच्चा पैदा होता है लेकर के उसके अंतिम संस्कार तक की सारी चीज़ें बता देते हैं कि कैसे कब कब होना चाहिए, विधि विधान है। उसी तरह से फाइनेंशियल गोल भी आपके ऑलरेडी डिसाइडेड होते हैं। हर एक व्यक्ति उससे जो है उसका पालन करता, उसको प्राप्त करने के लिए। यहाँ तक कि जो फकीर और सन्यासी भी होंगे उन लोगों का भी कोई ना कोई लक्ष्य होता है। इसमें भी करोड़ों में से एक आध लोग मिलेंगे जो जिनके लिए कुछ नहीं होता है। और आज के समय में अगर किसी को कोई चिंता नहीं होती या किसी का कोई लक्ष्य नहीं होता है तो उसको ज़्यादातर लोग हो सकता है समाज में ये भी बोल सकते हैं कि जो है ऑफ माइंड है। तो कितने प्रकार के लक्ष्य हो सकते हैं? पर्सनलाइज्ड इन्वेस्टमेंट portfolio किस प्रकार से डेवलप किया जा सकता है? अगर एक व्यवस्थित ज़िंदगी किसी को जीनी है कि जिससे उसके पास एकदम से कभी बर्डन ना पड़े, तो या कितने प्रकार के हो सकते हैं? पहला तो हो सकता है हर एक व्यक्ति चाहता है कि हम अपनी लग्जीरियस लाइफ जिए, शानदार ज़िंदगी जिए। क्या आज तक आपने किसी ऐसे व्यक्ति को प्लानिंग करते हुए देखा है कि हम अपने लिए वेल्थ क्रिएट करेंगे और जा कर के किसी आश्रम में रहना शुरू कर देंगे? किसी को नहीं देखा है। तो सबसे पहला लक्ष्य होता है, गोल होता है कि हम एक अच्छी सी कार अपने लिए परचेज करें, वाहन चाहिए होगा। जहां किसी व्यक्ति की सर्विस लगी या पहली इनकम आई है, अगर वो पैदल चलता है तो उसको लगता है कि मेरे पास एक मोटरसाइकिल या मोपेड हो जाए। अगर मोपेड है तो फिर उसको लगता है कि मेरे पास एक जो है बाइक हो जाए। बाइक है तो उसको लगेगा कि मेरे पास एक कार हो जाए। जब कार हो जाएगी तो ये लगेगा कि मेरे पास एक अच्छी लग्जीरियस कार हो जाए। तो इसी में जो है वो लगा रहता है। फिर क्या करता है कि बैंक से जा कर के लोन लेना शुरू कर देगा। दूसरा लक्ष्य हो सकता है I want to buy a house, एक मकान परचेज करना होता है, रोटी कपड़ा और मकान हर एक व्यक्ति की आवश्यकता होती है, तो उसकी दूसरी नीड होती है कि हम पहले मकान खरीद लें। इसके लिए वो प्रयास करना शुरू कर देते हैं कि अगर पैतृक संपत्ति है तो ठीक, नहीं जा कर के किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से उधार लेंगे और पूरी ज़िंदगी उसको ब्याज देते रहेंगे, पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल। सोचते हैं कि इसका जो इंटरेस्ट हम देंगे वो मुझे इनकम टैक्स में छूट देगा। तो जिस दिन हम इनकम टैक्स के विषय में बात करेंगे उस दिन इसके भी ड्राबैक बता देंगे। अगला हो सकता I want to open my business. कई लोगों को होता है कि मुझे अपना बिजनेस करना है, या जब मेरे आने वाली जनरेशन है, बच्चे हैं, वो बड़े हों तो उनको बिजनेस करना हो, या उनको बाहर पढ़ने जाने की, बाहर पढ़ने जाना हो हायर एजुकेशन के लिए, इस तरह की कई प्लानिंग हो सकती हैं। और कई लोग जब जिसके पास जितना हाई लेवल होगा उसकी उतनी इच्छाएं अनंत होंगी, जितने संपन्न होंगे उनको ये एक और होता है कि मुझे विदेश घूमने जाना है। अगर एच एन आई है, बहुत पैसा, तो ये होता है कि मुझे हर साल घूमने जाना है। जो साधारण परिवार से होते हैं, मिडिल क्लास होते हैं, उनको लगता है कि मुझे हर साल कहीं ना किसी किसी दर्शनीय स्थल पे जाना है, धार्मिक प्लेस पे जाना है। इस तरह से कई हो सकते हैं। और एक ये होता है, सब हर एक व्यक्ति की इच्छा होती है, हम हो आप हो, कई लोग हैं, I want a secure future, एक भविष्य सुरक्षित जीवन, कि जब तक काम कर रहे हैं तब तक मुझे मेरे पास इनकम आ रही है, और जब हम काम ना करें तो मेरे पास तब भी इनकम आती रहे, यानी कि पैसिव इनकम जनरेट होना शुरू हो जाए। तो पैसिव इनकम अगर आपके पास चाहिए तो उसके लिए आपको कुछ ना कुछ डिवोट करना पड़ेगा, सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। इसके लिए ये तो हमने बताया क्या क्या लक्ष्य हो सकते हैं, इसके अलावा और भी कई हो सकते हैं। ये मैंने जो मेन फोकस होते हैं उस पर बात की है, कई भी हो सकते हैं। अब जैसे कोई कहेगा मुझे मोबाइल खरीदना है, या ये सारी चीज़ें जो है वो इसमें आ जाएंगे आपके पहले वाले बाई कार। बच्चों की मैरिज भी एक चिंता होती सब लोगों को, उनको सेटल करने की, ये भी जो है आपका आ गया इसी में। तो इन सब के लिए किसी ना किसी तरह से आपको प्लानिंग करनी चाहिए। मान लीजिए किसी को लग रहा है कि हमको एक पैसिव इनकम चाहिए, आज मेरी उम्र जो है पच्चीस साल, तीस साल, पैंतीस साल है, तो उसके लिए क्या करें? आप चाहें तो सोना लेकर के खरीद के रख लीजिएगा, या थोड़ा थोड़ा परचेज करते रहिएगा जैसे आपके पास इनकम हो। जा कर के बैंक में डिपॉजिट कर दीजिएगा, एक आध प्लॉट ले लीजिएगा, मकान ले लीजिएगा, उससे रेंट आता रहेगा। और इसके अलावा भी एक ऑप्शन आपके पास है जो आप चाहते हैं कि मुझे बैंक से ज़्यादा रिटर्न मिले और इक्विटी मार्केट से, शेयर मार्केट से थोड़ा कम मिले चलेगा, और इसमें जो है टैक्सेशन का भी बेनिफिट मिलेगा। तो इसके लिए आप mutual Fund की शरण में जा सकते हैं, mutual Fund में निवेश कर सकते हैं।
Mutual Fund में निवेश करने के दो माध्यम होते हैं, या तो आप SIP के द्वारा कर लें, हर महीने आपके बैंक अकाउंट से पैसा डेबिट होकर के mutual Fund कंपनी को जाए और आप अपने गोल के अकॉर्डिंग जो है अपनी SIP कर लें कर लें। दूसरा है कि आप वन टाइम, कई लोग ऐसे होते हैं जिनकी इनकम रेगुलर नहीं होती है, जैसे कॉन्ट्रैक्टर्स हो गए, कई ऐसे लोग हो सकते हैं, बिजनेसमैन हो गए, या जो बुक सेलर्स होते हैं वो भी इसी कैटेगरीज में आते हैं, तो अपना ईयरली इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। या किसी को पैतृक संपत्ति मिली है तो वो भी वन टाइम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इस तरह से अगर आप अपने प्लान करेंगे, इसके बाद अभी हम सीरियल वाइज इस पर भी वीडियो बनाएंगे कि किस गोल को प्राप्त करने के लिए कितना समय चाहिए होगा और कितने अमाउंट की SIP करनी होगी या कितना वन टाइम इन्वेस्टमेंट करना होगा, इस पे भी बात करेंगे आगे आने वाले वीडियोस पे, क्योंकि एक वीडियो में सारी चीज़ें एक साथ बता पाना संभव नहीं है। हम तो चलिए बता देंगे, लेकिन कई लोग इसमें कंफ्यूज हो जाएंगे। लेकिन जब थोड़ा-थोड़ा आपके सामने आएगा नॉलेज तो आप हर एक व्यक्ति उसको बड़ी आसानी से कंप्लीट कर लेंगे। इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए जिन लोगों ने हमारे YouTube channel financial with Gopi Krishna को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, अवश्य सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।